नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है स्टडी इन नीदरलैंड्स और हॉलैंड, दोनों को दो नामों से पुकारा जाता है। नीदरलैंड से रिलेटेड हमारी नंबर ऑफ वीडियोस हैं। हमारी एक प्लेलिस्ट है स्टडी इन नीदरलैंड की, उसका लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है। हमारे चैनल के ऊपर हर एक कंट्री के ऊपर आपको प्लेलिस्ट मिलेगी। अगर आप फिनलैंड में पढ़ना जाते जाना चाहते हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट हमारे चैनल पर जाकर दे सकते हैं, स्टडी इन फिनलैंड। उसमें आपको एक्सक्लूसिवली फिनलैंड से रिलेटेड वीडियोस मिलेगी। स्वीडन हुआ, चेक हुआ, Latvia, Lithuania, Estonia, France, whatsoever country है, उनकी प्लेलिस्ट में जाकर आप उन स्पेसिफिक कंट्रीज़ की वीडियोस देख सकते हैं। उन वीडियोस को देखने के बाद आप अपना डिसीज़न ले सकते हैं कि आपने अपनी जो सर्विस है किस कंसल्टेंट के थ्रू लेनी है उस स्पेसिफिक कंट्री की। तो नीदरलैंड के हमारे बच्चों की जो MVV अप्रूवल होकर आए हैं चार बच्चों के, तो ये अप्रूवल्स आ चुकी हैं, ऐसा लेटर आता है। अभी इसके आने के बाद 99% बच्चों को वीज़ा यहाँ पे ग्रांट मिल जाता है, स्टैंपिंग करानी होती है। MVV क्या होता है, IND क्या होता है, रेजिडेंसी कैसे अप्रूवल होती है, ये सारे का सारा जो भी है मैं इस वीडियो के थ्रू एक्सप्लेन करूँगा। नीदरलैंड जो कंट्री है बहुत ही एक्सपेंसिव कंट्री है और study wise it is very good, there is no any problem. लेकिन हमारे पास बच्चे स्पेसिफिकली नीदरलैंड से रिलेटेड ही आकर जब कहते हैं कि मैंने नीदरलैंड जाना है तभी मैं केस प्रोसेस करता हूँ, क्योंकि हमें हंड्रेड कंट्रीज़ का एक्सपीरियंस है। हमें मालूम है कि अगर आपकी नीदरलैंड की डेस्टिनेशन नहीं है तो मैं नीदरलैंड से भी बेस्ट ऑप्शंस आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ, वो डिपेंड आपके ऊपर है। हाँ, आपकी प्रोफाइल ही वीक है, आपके परसेंटेज कम है, तो नीदरलैंड जैसी ही कंट्री का ऑप्शन मिल रहा है तो तब मैं कहूँगा कि ठीक है, आपका भी मैं नीदरलैंड में ही कर पाऊँगा। तो नीदरलैंड में आइल्स मैंडेटरी है। अगर आपने स्ट्रेट फॉरवर्ड वीज़ा लेना है, सिक्स ओवरऑल बैंड होने चाहिए, किसी भी मॉड्यूल में 5.5 से कम नहीं होने चाहिए। एक्सक्लूसिवली जो आर्ट्स वाला, ह्यूमैनिटीज़ वाला स्टूडेंट है जिसके पास मैथ नहीं है, चलो जहाँ इकोनॉमिक्स नहीं है, उसको वहाँ पे एडमिशन लेने में प्रॉब्लम आती है, लेकिन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ उसको भी एडमिशन दे दे देती हैं। अभी नीदरलैंड में सबसे बड़ा जो चीज़ है कि बच्चे को अपने लिविंग एक्सपेंसेस भी साथ में लेकर आ, साथ में कैरी करने पड़ते हैं। जैसे कि उनके जो लिविंग एक्सपेंसेस हैं अप्रोक्स इलेवन थाउजेंड यूरो, तो इलेवन थाउजेंड यूरो भी आपको वहाँ पे अपने बैंक में दिखाना पड़ता है अगर वहाँ पर पढ़ने के लिए जाना है। अपार्ट फ्रॉम आपकी ये लिविंग एक्सपेंसेस या ब्लॉक्ड अकाउंट है, इसके अलावा आपकी ट्यूशन फीस है, वो आप ये लेकर चलिए कि आठ हज़ार यूरो से लेकर ग्यारह हज़ार यूरो की ट्यूशन फीस ट्यूशन फीस ही है। तो ये भी आपको यूनिवर्सिटीज़ आर सही कि ये भी आप हमें डिपॉजिट दें। कुछ यूनिवर्सिटी हाफ मांग लेती, कुछ यूनिवर्सिटी कहते आकर दे दो, डिपेंड है हर एक यूनिवर्सिटी के ऊपर। इसके अलावा आपकी MVV अप्रूवल, तो वहाँ पर जो भी रेजिडेंसी का सिस्टम है, वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ डायरेक्टली वहाँ की इमिग्रेशन IND में अप्लाई करती हैं।
तो वहाँ की जो इमिग्रेशन फ़ीस है वो भी अप्रोक्स आप ये लेकर चलें, मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, 245 यूरो की उनकी MVV फ़ीस है, जो रेजिडेंसी की फ़ीस है, वो भी आपको वहाँ पे ट्रांसफ़र करनी पड़ती है। इसके अलावा आपका एक साल का इंश्योरेंस लगता है। एक साल के इंश्योरेंस के भी जो चार्जेस है 500 यूरो से लेकर 800 यूरो तक के आते हैं, डिपेंड अगेन कि आप कौन सी कंपनी का इंश्योरेंस परचेज कर रहे हैं। तो these are the actual expenses. तो जब आप सारे के सारे ये डॉक्यूमेंट यूनिवर्सिटीज़ को भेजते हैं, अपने एकेडमिक डॉक्यूमेंट और साथ में अपने जिस यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया है अपना मोटिवेशन लेटर, उसके बाद जब आपका आईएल्स है, कुछ यूनिवर्सिटी मोटिवेशन लेटर भी मांगती है, तो उसके बाद जब वो आपको एडमिशन्स दे देती हैं, इनवाइस जनरेट करके भेजती है, उसके अंदर उन्होंने स्पेसिफिक फ़ीसें लिखी होती हैं। तो वो फ़ीसें आपने यूनिवर्सिटीज़ को डायरेक्टली यूनिवर्सिटी के अकाउंट में ट्रांसफ़र करनी है। उसके बाद जब वो आप सारी की सारी फ़ीसें, उसमें क्या है, आपके ब्लॉक्ड अकाउंट की फ़ीस है, आपकी ट्यूशन फ़ीस है, आपकी M B M B B के चार्जेस जिसको रेजिडेंसी परमिट कहते हैं, आपका हेल्थ इंश्योरेंस है, ये सारी फ़ीसें जब उनके पास चली जाती है, वो फिर अपनी जो आपकी एप्लीकेशन है रेजिडेंसी परमिट के लिए, उनका जो IND डिपार्टमेंट है वहाँ पर अप्लाई कर देते हैं। वहाँ से जब अप्रूवल आ जाती है, इस टाइप का डॉक्यूमेंट आता है। ये डॉक्यूमेंट आने के बाद यहाँ पर हम पे बच्चे का वीज़ा अप्लाई करते हैं। हमने मैक्सिमम बच्चों की अपॉइंटमेंट भी ले ली है, मेरे पास 8 से 10 केसेस नीदरलैंड से रिलेटेड ही चल रहे हैं। तो अब ये डिसीज़न आपका है कि आपने नीदरलैंड में जाना है या नहीं जाना है। मास्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए हर एक यूनिवर्सिटी आपका एक्सपीरियंस मांगती है, कोई यूनिवर्सिटी 3 साल का, कोई 1 साल से प्लस का, कोई 2 साल का, जहां पर आपने मास्टर डिग्री करने के लिए जाना है। और आपके आइल्स में भी 6.5 आइल्स बैंड होने चाहिए अगर नीदरलैंड्स में आपने किसी भी फील्ड में पढ़ने के लिए जाना है। नीदरलैंड में आपको हर एक प्रोग्राम में एडमिशन मिल सकता है। ह्यूमैनिटी में कुछ करना है आपने, इंजीनियरिंग में कुछ करना है, मेडिकल में कुछ करना है, बिजनेस में कुछ करना है, ऑल टाइप्स ऑफ प्रोग्राम्स आपको नीदरलैंड्स के अंदर मिल सकते हैं इंग्लिश टॉट में। अभी डिसीजन आपका है, अगर आप ये फीसें अफोर्ड कर सकते हैं तो then you will take the decision. मैंने फिर बता दिया, हम तभी केस डालते हैं बच्चे के देखने के बाद, एनालाइज करने के बाद, बच्चा ही स्पेसिफिक है कि मैंने नीदरलैंड में जाना है, thereafter we are putting the application. अगर आपकी नीदरलैंड से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें इमीडिएटली अपना जो भी क्वेरी है मुझे भेजें, मैं इमीडिएटली आपका आंसर दूंगा। इवन नीदरलैंड में हम नंबर ऑफ़ टूरिस्ट भी भेजते हैं, और क्योंकि नीदरलैंड एक ऐसी कंट्री है जो नंबर ऑफ़ शेंगन वीज़ा भी ग्रांट करती हैं, अगर आपकी प्रोफाइल अप्रोप्रिएट है तो उसका भी एडवांटेज ले सकते हैं। आप ऑलरेडी नीदरलैंड में हैं, अपने ब्रदर सिस्टर को, अपनी स्पाउस को या अपने पेरेंट्स को वहाँ पर टूरिज़्म के लिए बुलाना चाहते हैं तो उसमें भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। आप ऑलरेडी नीदरलैंड में हैं, वहाँ से किसी अनदर कंट्री में रीलोकेट होना चाहते हैं, आइदर एज ए स्टूडेंट या सेल्फ एम्प्लॉयड या व्हाट्सएवर कैटेगरी के लिए, उसमें भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.